Hello Friends, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी फ़ोटो के पीछे का background उसे आप कैसे इरेज कर सकते हैं, वो भी बिना कोई application के। सिर्फ एक क्लिक में आपको सिर्फ एक क्लिक करना है, आपके फ़ोटो के पीछे का background है वो एकदम ही से हट जाएगा, इरेज हो जाएगा। अगर आप कोई application का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस application का इस्तेमाल ना करिए, उसे आप अनइंस्टॉल कर दीजिए अपने मोबाइल से। मैं बिना कोई application के आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोटो का पीछे का background कैसे इरेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। जैसे मैं अपने क्रोम ब्राउज़र में चला जाता हूँ, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सर्च करना है रिमूव बीजी, ठीक है, इस इतना आपको लिखना है रिमूव बीजी, इसको सर्च कर लेना है। जब आप इसको सर्च कर लेंगे उसके बाद देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट वाली website है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर कुछ पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो लिखा है अपलोड इमेज, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपकी पूरी गैलरी की फ़ोटो यहाँ पर आ जाएगी। अगर आपको कोई सी भी आपको फ़ोटो यहाँ पर अपनी रिमूव करना है पीछे का background, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करके कर सकते हैं। मुझे ये ब्राउज़र में जाना है, अपनी दूसरी फ़ोटो करना है, तो ये देखिए जो मेरी फर्स्ट वाली आ रही है, ठीक है, जो पीछे background आ रहा है, मेरी सेल्फी जो सेल्फी वाली फ़ोटो आ रही है, इस पर मैं क्लिक कर दूँ, ये वाली, ठीक है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं एक क्लिक इस पर करूँगा तो पीछे का सारा background मेरा हट जाएगा, सिर्फ मेरी फ़ोटो आ जाएगी, मेरा फेस आ जाएगा सामने। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, मेरा हो चुका है। और ये देखिए मेरा जो background था पीछे का सारा हट चुका है और यहाँ सिर्फ मेरा फेस आ चुका है, ठीक है। मैं इस पर एक क्लिक करके अपने गैलरी में भी सेव कर सकता हूँ। इस पर मैं क्लिक कर दूँगा तो ये डायरेक्ट मेरी गैलरी में सेव हो जाएगा। जैसे ये देखिए यहाँ पर डाउनलोड कंप्लीट, यहाँ पर सेव हो चुका है। और यहाँ पर से आप hd में भी डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए नीचे लिखा है hd, download hd, इसमें भी आप hd में डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, सिंपली बैक आता हूँ, अपने गैलरी में दिखा देता हूँ आपको। तो मैं अपनी गैलरी में जाऊँगा तो ये देखिए, ये देखिए, ये आ गई मेरी फ़ोटो, ठीक है। पहले कैसी थी, ऐसी थी, उसके बाद जो आई है ऐसी, देखिए। अब ऐसे आप पीछे का background भी अपना चेंज कर सकते हैं, कुछ अलग background आप लगा सकते हैं अपना पुराना background erase करके। तो ऐसे आप कर सकते हैं। पीछे का background सिंपली बहुत ही आसान तरीके से आप इरेज कर सकते हैं, वो भी बिना कोई application के, बस एक क्लिक में। तो नीचे कमेंट में मुझे ज़रूर के ज़रूर बता दीजिएगा मेरी वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को Like करिएगा, अपने दोस्तों के साथ Share करिएगा और मेरे चैनल पर नए मेरे चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाले थे। अब आपसे मिलते हैं कुछ अलग वीडियो के साथ।